इस गाव की महिलाओं ने कभी भी लाल रंग की स्ट्रॉबेरी नहीं खाय थी क्योंकि इस पूरे गाव के लोग लाल रंग से बहुत ही ज्यादा दरते थे और अगर इन लोगों को कोई पेड़ पौधा भी लाल रंग का दिख जाता है तो ये तुरंट उसे उखार कर जमीन में दफना देते थे इस गाव के लोग कभी भी इस गाव से बाहर नहीं जा सकते क्योंकि इस से उनकी जान भी जा सकती है असल में गाव के चारों तरफ एक जंगल है जिसमें बेहत खतरनाक दिखने वाले राक्षस रहते हैं कई सालों पहले इस गाव के पूरवजों ने राक्षसों के साथ एक समझोता किया था जिसमें शर्ट ये थी कि राक्षस उस वक्त तक गाव के लोगों का कुछ नहीं करेंगे जब तक कोई गाव वासी गाव से बाहर जंगल में अपना कदम ना रखते लेकिन अब लूकस नाम का मेंटल लटका जंगल के अंदर जाकर लाल रंग के फल को ले आता है जिससे राक्षसों और इंसानों के बीच समझोता टूर चुका था फिर उसी रात को एक लड़का अजीब सा शोर सुनता है और जब वो नीचे देखता है तो वो राक्षस गाव के अंदर आ चुका था जिससे वो तुरंट बड़ा सा घंटा बजा कर सभी गाव वालों को जगाने लग जाता है गाव वाले इस घंटे को सुनकर उस राक्षस से बचने के लिए छुपने लग जाते है तभी इस गाव में रहने वाली एक अंधी लड़की जिसका नाम इवी था वो राक्षस की आवाज सुनकर बहुत घबरा जाती है और राक्षस भी उसी की तरफ बढ़ रहा था अब आगे इस मूवी में क्या क्या होता है चलिए जानते हैं तो मूवी की शुरुआत 19-वी सदी से होती है जहाँ पर हमें एक गाव को दिखाया जाता है जिसका नाम पिंसिल विन्या है हाला कि इस गाव में हर तरह की खुशाली है लेकिन इस गाव से कभी कोई बाहर नहीं जा सकता इस गाव के चारो तरफ बड़ी बड़ी दिवारें है साथ ही यहाँ पर एक watch tower भी है जहाँ पर हमेशा कोई न कोई पहरा देता रहता है असल में ये गाव जंगल के बिलकुल बीच था इसलिए इन गाव वालों का दूसरे किसी भी गाव से कोई भी तालुक नहीं होता है और जो लोग इस गाव के अंदर रहते हैं वो कभी भी बाहर नहीं जाते हैं और यहाँ पर किसी तरह के कोई पैसे नहीं चलते हैं यहाँ सब एक दूसरे की इज़त करते हैं और साथ ही यहाँ पर कोई किसी से भी शादी कर सकता है लेकिन शादी का एक रूल होता है कि कोई भी किसी को पसंद करता है तो वो कभी उसका हाथ नहीं पकरता जब तक कि उसकी शादी नहीं हो जाती थी और यहाँ पर जो भी सीनियर लोग रहते हैं उन्हें elders कहा जाता है उन्हीं elders में से एक elder की बेटी की किसी बीमारी की वजाह से मौत हो जाती है आसल में इस गाव में किसी भी तरह की अच्छी मेडिकल फैसिलिटी नहीं है इसलिए यहाँ पर किसी भी तरह की बीमारी का इलाज करना पूरी तरह नामुम्किन है फिर अगली सुभा हमें दिखाया जाता है कि सब एक साथ बैठ कर खाना खा रहे होते हैं और तभी जंगल से अजीब अजीब सी आवाजे आना शुरू हो जाती है जिससे सुनकर सब लोग घबरा जाते हैं लेकिन यहाँ पर एक लड़का होता है जिसकी दिमागी हालत ठीक नहीं होती कि गाव में एक जानवर की डेड बॉडी मिलती है जिसके बाद इस गाव के सभी एल्डर्स एक मीटिंग रखते हैं जिसमें वो डिसकस करते हैं कि आखिर उस जानवर को किसने मारा है तभी गाव का एक नौजवान लर्का लूसियस वहाँ पर आ जाता है और सभी एल्डर्स से रिक्वेस्ट करता है कि मैं इस गाव से बाहर जाना चाहता हूँ ताकि मैं मेडिकल फैसिलिटी को यहां तक ला सकूँ हमारे आसपास जरूर दूसरे गाव होंगे क्योंकि हमारे एक साथी की अभी अभी बीमारी की वजाह से मौत हो गई है अगर हमारे पास मैडिकल फैसिलिटी होती तो हम उसे बचा सकते थे लेकिन लूसियस की इस रिक्वेस्ट को पूरी तरह से इंकार कर दिया जाता है Lucius की request को मना करने की वजाह ये थी कि यहाँ गाव के आसपास जंगल में जितनी भी creature थे वो पहले गाव में आकर हमला किया करते थे लेकिन elders ने उनके साथ एक समझोता किया था और उस समझोते के मताविक इस गाव से कोई भी कभी भी बाहर नहीं जा सकता था और elders इस समझोते को नहीं तोड़ना चाहते थे क्योंकि अगर उन्होंने ऐसा किया तो वो creature गाव में आकर एक बार फिर से इन लोगों के उपर हमला करेंगे और creature से समझोता सिर्फ यहाँ के elders ने किया होता है और उन्होंने उन्हें देखा होता है जबकि नई जनरेशन ने उन्हें नहीं देखा था लेकिन नई जनरेशन को जंगल से उनकी आवाज आती रहती है और कई बार उन्हें बहुत सारे निशान भी मिलते हैं इसलिए वो जानते थे कि जंगल के आसपास creature रहते हैं और Lucius ऐसे creature से नहीं दरता था इसलिए वो जंगल में जाना चाहता था लेकिन उसे इस बात की इजाज़त नहीं होती है इसी गाव में एक लड़की रहती है जिसका नाम इवी होता है इवी देख नहीं सकती थी लेकिन उसकी senses और उसका दिमाग बहुत तेज होता है फिर वो नोवा के साथ Lucius के पास जाती है और Lucius से कहती है कि मैं जानती हो कि तुम मेरा हाथ क्यों नहीं पकड़ते हो क्योंकि तुम मुझसे प्यार करते हो और ये बात सच होती है कि लूसियस एवी से प्यार करता है लूसियस के पास नोवा भी होता है जिसकी दिमागी हालत खराब होती है यहां लूसियस देखता है कि नोवा के हाथ में लाल रंग का फ्रूट है जो जंगल में पाया जाता है इस गाव के अंदर कभी भी लाल रंग नहीं लाया जाता था चाहे वो लाल रंग का कपड़ा हो या लाल रंग का कोई फूल या फ्रूट हो साथ ही जब भी गाव में कोई लाल रंग देखा जाता है तो उसे जमीन में दफन कर दिया जाता है और अब लूसियस समझ जाता है कि नोहा जंगल के अंदर गया था और क्रीचर्स ने उसे कुछ नहीं किया इसलिए एक बार फिर से वो एल्डर्स के पास जाता है और उनसे कहता है कि नोहा के हाथ में लाल रंग का फ्रूट था जो सिर्फ जंगल के अंदर पाया जाता है जिसका मतलब वो जंगल में गया था और उसकी मासूमियत की वजह से क्रीचर्स ने उसे कुछ नहीं किया और मैं भी क्रीचर्स से नहीं डरता हूँ इसलिए मैं दूसरे गाव में जाकर मेडिकल फैसिलिटी को यहां तक लाना चाहता हूँ जिसके लिए मुझे इसकी इजाज़त दे दी जाए लेकिन एक बार फिर से एल्डेज उसे मना कर देते हैं अब लूसियस के दिमाग में सिर्फ एक ही बात चल रही होती है कि वो किसी भी तरह से इस गाव से बाहर जाकर मेडिकल फैसिलिटी को गाव तक लेकर आएगा इसलिए सबके मना करने के बाद भी अगली सुभा वो गाव की बाउंडरी से बाहर चला जाता है जिस दौरान वो अपने सामने एक साय को देखता है जो की क्रीचर का साय होता है फिर वो बाउंडरी के अंदर वापस आ जाता है उसी राद जो आदमी वाच टावर पर पहरा दे रहा था उसे अपनी वॉच्ट तावर के नीचे एक साया दिखता है जो की क्रीचर्स का साया था ये देखकर वो बूरी तराह डर जाता है और बेल को जोर जोर से बजाना शुरू कर देता है बेल की आवाज सुनकर गाव वाले भी डर जाते हैं असल में गाव में जितने भी घर है उन सब घरों के नीचे एक बेस्मेंट है और जब भी उन्हें खत्रे का एहसास होता है तब सभी उस बेस्मेंट में जाकर छुप जाते हैं लेकिन ईवी अभी बाहर होती है क्योंकि वो लूसियस का इंतजार कर रही थी तभी लूसियस आत है और उसे भी बेस्मेंट में ले जाता है जिसके बाद पूरी रात इन्हें क्रीचर्स की आवाज आती है और अगली सुबह जब गाव के लोग अपने बेस्मेंट से निकल कर घर के बाहर आते हैं तो देखते हैं कि हर एक दर्वाजे के बाहर लाल रंग का एक निशान है जिसे देखकर सभी समझ जाते हैं कि क्रीचर्स से किया हुआ समझौता अब तूट चुका है यानि कि क्रीचर्स ने गाव वालों को एक वार्निंग दी है इसके बाद पूरे गाव की मीटिंग होती है जहाँ पर सभी एल्डर्स परेशान होते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है जाएँ अच के बाद वो कभी भी गाव की बाउन्री से बाहर नहीं जाएगा वहीं एवी की बहन की सादी होती है जिस वजहासे पूरा गाव खुश होता है शादी के बाद जब लोग अपने अपने घरों में वापस जाते हैं तो देखते हैं कि उनके घरों की बाहर किसी ने मरे हुए जानवर को लटका रखा है जानवरों की बॉडी देखकर सब लोग एक बार फिर से दर जाते हैं यहां सब को दर लग रहा था कि Creatures आज भी उनके गाम में आएंगे इसलिए Lucius फिर से Eevee के घर जाता है जहां वो दोनों एक साथ बैठते हैं और तै करते हैं कि जल्द ही वो दोनों शादी कर लेंगे अगली सुबाह पता चलता है कि Noha जिसकी दिमागी हालत ठीक नहीं है उस थी उसके बचने के chances बहुत कम होते हैं क्योंकि इस गाम में medical facility नहीं है इसके बाद Noha को room में बंद कर दिया जाता है यह एक ऐसा room होता है जिसमें कभी भी किसी को भी सजा के तोर पर बंद किया जाता है अब Noha इस room में बंद होता है क्योंकि वो कोई न कोई गलत काम करता र तब भी मैं कुछ नहीं कर पाया था और अब मैं चाहता हूँ कि मैं जंगल में जाओं। लेकिन एडवर्ड की वाइफ उसे जाने से मना कर देती है और कहती है कि हम सबने एक वादा किया था और हम उस वादे को नहीं तोड़ सकते और अब ईवी भी तै कर लेती है कि वो इस उन में जाकर मैडिकल फैसिलिटी को यहां पर लाकर रहेगी अब उसके फादर एडवर्ड भी उसका साथ देते हैं और गाव के सभी एल्डर्स के खिलाफ जाकर उसे पमिशन दे देते हैं पर इससे पहले कि वो अपने सफर पर निकलती कि तभी एडवर्ड उसे खास खू असल में जब उसके फादर एडवर्ड उसे खूफिया कमरे में ले गए थे तो उन्होंने उसे इस गाव का राज बताया था उन्होंने कहा था कि यहां पर कोई भी क्रीचर्स नहीं है असल में गाव में जितने भी क्रीचर्स को देखा गया था वो एल्डर्स में से कुछ लोग होते हैं जोकी ख्रीचर्स की तरह कॉस्थियूम पहनकर जंगलों में जाते हैं और ऐसा वो इसलिए करते हैं ताकि कोई भी इस गाव से बाहर न जा सके अब ईवी को सच पता था इसलिए उसके मन में किसी तरह का कोई भी दर नहीं होता है उसके साथ जो दो लड़के होते हैं वो बहुत ज्यादा दर जाते हैं क्योंकि जंगल से क्रीचेस की आवाज आ रही होती है इसलिए वो वापस गाव की तरफ लोट जाते हैं लेकिन ईवी ऐसा नहीं करती क्योंकि उसके फादर एड़वर्ड ने उसे बताया था कि जंगल से जो भी आवाजे आती है वो एल्डेस द्वारा पेडों पर लगाए गए दिवाईस से आती है जो कि हवा चलने पर आवाज करते हैं वहीं दूसरी तरफ हमें गाव में दिखाया जाता है जहां पर सभी एल्डेस एड़वर्ड से नाराज होते हैं क्योंकि उसने अपनी बेटी को जंगल में भेज दिया था वो सब कहते हैं कि हमने इतने सालों से मेहनत की थी और हमने एक सुरक्षित जगाह बनाई थी लेकिन अब ये रास्ता और हमारा रास जल्दी ही पूरी द आवाज आना शुरू हो जाती है हाला कि उसके फादर ने बताया था कि जंगल में कोई भी क्रीचर नहीं है लेकिन गाव की ऐसी और भी कहानिया थी जिसके अनुसार बहुत पहले क्रीचर होते थे और वो इनसान की नकल किया करते थे इसके बाद एवी एक लकड़ी आया जाता है जो उसका पीछा कर रहा होता है यहां ईवी की सेंसे बहुत ज्यादा एक्टिव होती है इसलिए वो उससे बचकर भाग रही होती है और जिस गर्दे के अंदर कुछ देर पहले वो गिरने वाली थी वो उसी गर्दे के सामने खड़ी हो जाती है और उसे पता पर नोहा को कैद करके रखा गया था। लेकिन वहाँपर नोहा नहीं होता है और वहाँपर एक खुफिया रास्ता होता है जहांपर कुछ सामान के साथ जानवरों की खाल भी होती है याने की गाम में जितने भी जानवरों को मारा जा रहा था वो Elder's नहीं मार रहे थे बलकि न नोहा मार रहा था जिससे एल्डर्स भी परेशान थे यहां पर हमें पता चलता है कि नोहा का दिमागी संतुलन ठीक नहीं है लेकिन वो दिमाग से बहुत ही तेज था और उसे वो कॉस्ट्यूम भी मिल गई थी जिसे पहन कर एल्डर्स जंगल में घूमा करते थे यानि कि उस तरह से सभी एल्डर्स यहां पर रहने वालों के दिमाग से खेल रहे थे उसी तरह नोहा भी उन सभी एल्डर्स के दिमाग से खेल रहा था लेकिन वो ईवी से प्यार करता था इसलिए जब उसे पता चलता है कि लूसियस ईवी से शादी करने वाला है तो वो अपना आपक ह बैठता है और वो उसे मारने की कोशिश करता है जिस वजाह से लूसियस बहुत बुरी तरह से जखमी हो जाता है अब जंगल में जो क्रीचर ईवी के पीछे था जो गड़े में गिर गया था वो कोई और नहीं बलकी नोहा होता है जो की अब मर चुका था यहां ईवी अपने स सेंचुरी नहीं बलकी 24th सेंचुरी है यानी कि यह हमारा वक्त था अब पुलिस वाला ईवी को देखकर हरान होता है क्योंकि दीवार के दूसरी तरफ जो एरिया है उसे animal सेंचुरी कहा जाता है जहां पर कभी कोई नहीं जाता था और नहीं उसके ऊपर कभी पलेन उर्टा था क्योंकि ये प्लेन का रूट नहीं होता है इसलिए गाव वालों को कभी पता नहीं चला कि वो वक्त से बहुत पीछे जी रहे हैं वहीं अंदर एल्डर्स को ये सच्चाई पता होती है क्योंकि उन्होंने उस गाव को बनाया है इधर ईवी पुलिस वाले से कहती है कि और उसके दुख को देखता है तो वो उसकी मदद करने के लिए तयार हो जाता है और कुछ दवाया लाकर ईवी को दे देता है और उसे उसी जगह छोड़ देता है जहां पर ईवी को उसने पहली बार देखा था इसके बाद ईवी वापस अपने गाव में आ जाती है और जि की मौत हो चुकी है लेकिन वो ये बात किसी को नहीं बताते है और गाव में जितने भी लोग थे उन सब के दिल में क्रीचर का डर अब भी होता है आप सवाल ये उठता है कि एल्डेज ने इन क्रीचर को बनाया ही क्यों था असल में 1972 में जब एडवर्ड एक प्रोफेसर था तब वो उन लोगों की काउंसिलिंग किया करते थे जो बहुत ज़्यादा दुख में थे और उन सब के दुख की वजाह ये दुनिया थी और इस दुनिया में बढ़ते क्राइम के चलते उन सब ने अपने अपनों को खोया था इसलिए प्रोफेसर ने उन सब के साथ मिलकर एक प्लान बनाया जिसमें उन्होंने एक ऐसे गाव को बनाया जिसके बाहर ना ही कोई जा सकता था और ना ही बाहर से कोई इंसान यहाँ पर आ सकता था असल में E.V. के फादर प्रोफेसर एडवर्ड बहुत ज्यादा अमीर थे और उनके पास उनके खांदान का बहुत पै पर घूमा करती थी ताकि दीवार के दूसरी तरफ कोई भी न जा सके साथ ये एडवर्ड गवन्मेंट को फंडिंग भी दिया करते थे ताकि कोई भी प्लेन उस जगाह के ऊपर से न उड़े और वहीं इवी भी ये गवाही देती है कि उसने जंगल में एक मॉंस्टर को मारा है जिससे एक बार फिर से सबके दिलों में डर बैट जाता है यानि कि इनका राज अभी भी राज ही रहेगा और गाम में जितने भी लोग है उन सबको एक पुराने तोर तरीकों वाली यानि कि 200 साल पुरानी जिंदगी को जीना होगा ये सब बच्चे जब यहां पर आये तब वो बहुत छोटे थे और अब सब बड़े हो चुके थे इसलिए इन्हें कुछ भी याद नहीं होता है और दोस्तों इसी के साथ ये मूवी यही पर खत्म हो जाती है